हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS हिंदी में। मेरा नाम है Atul Jain. तो भाई दुनिया में कई सारे देशों पर अलग-अलग समय पर आर्थिक संकट आता रहता है और ऐसे में कई बार ऐसे बड़े विकसित देशों का नाम भी आता है जिनके बारे में हमको सामान्य तौर पे लगता है कि यार उनकी अर्थव्यवस्था तो बढ़िया चल रही होगी, वो तो विकसित देश है भाई, काफी तरक्की कर चुके हैं, सब कुछ बढ़िया है उनके यहां, तो उनके यहां तो सब कुछ ठीक-ठाक चल रहा होगा। लेकिन जब आप वास्तविकता में देखना शुरू करते हैं तो आपको समझ में आता है कि ऐसे कितने सारे विकसित देश हैं जिनकी अर्थव्यवस्था वास्तव में एक बड़े खतरनाक बिंदु पर पहुंच चुकी है, लगभग एक ब्रेकिंग पॉइंट पर आ चुकी है। और इन देशों की सूची में एक जो बड़ा नाम शामिल हो गया है वो है France का। France के बारे में आज मैंने एक रिपोर्ट पढ़ी कि France की जो अर्थव्यवस्था है वो एक ऐसे बिंदु पर है जहां पर अगर उन्होंने कुछ बहुत कड़े कदम नहीं उठाए, जो कि वहां के नए प्रधानमंत्री बार्नियर साहब जो है उठाने की बात अब कर रहे हैं कि अगर France ने कुछ कड़े कदम नहीं उठाए तो इस बात की काफी संभावना है कि अगले कुछ वर्षों में France अपने लोन डिफॉल्ट कर सकता है। लोन डिफॉल्ट करना मतलब ऋण लिया था अब चुका नहीं सकते भाई, तो इसी को हम दिवालियापन कहते हैं कि आप, मैंने आपसे ऋण लिया पर मैं आपको चुका नहीं पा रहा हूं, यही दिवालियापन कहलाता है। France जो है इस स्तर पे जा सकता है अगर अगले कुछ वर्षों में उसको संभाला नहीं गया। तो ऐसा क्या हो रहा है France में, ऐसा क्यों हुआ? अगले 5-10 मिनट में हम लोग इस बात को समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यार France की अर्थव्यवस्था पे अगर इतना बड़ा संकट आएगा तो पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्थाओं के लिए यह खराब संदेश होगा। इस बात को समझिए कि आजकल जो है दुनिया आपस में बहुत ज्यादा जुड़ी हुई है। ऐसा नहीं है कि France में कुछ होगा और हम पर उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा, ऐसा नहीं है। तो निश्चित तौर पे अगर France में कुछ ऐसा होता है तो उसका प्रभाव पूरी दुनिया में देखने को मिलेगा, जिसको हम कहते हैं एक अर्थव्यवस्था का सेंटिमेंट जो होता है वो सेंटिमेंट निश्चित तौर पे खराब होगा। तो अगले 5 से 10 मिनट में मैं आपको समझा दूंगा कि France में एग्जैक्टली क्या हो रहा है, क्या ऐसा कुछ भारत में भी होना संभव है या हम बेटर प्लेस्ड हैं, ऐसा क्यों है, यह आपको अगले 5-10 मिनट में बता दूंगा। लेकिन उसको चर्चा को शुरू करने के पहले आपको बता दूं कि भाई हमारा 2025, 26 और 27 तीनों वर्षों का P2I बैच जो है वो शुरू होने वाला है। 25 और 26 का तो शुरू होने वाला है 11 तारीख से, 27 का 8 तारीख से शुरू हो चुका है। ठीक है, तो इन तीनों बैचेस में से आपको जिस भी वर्ष एग्जाम देना हो आप AJLIVE कोड लगाकर, जो आपकी स्क्रीन पे यहां बॉटम पे लिखा हुआ है AJLIVE, ये कोड लगाकर आप जो है इस बैच से जुड़ सकते हैं। इन सभी बैचेस में आपको रोज 3 घंटे की live class, mentorship, daily practice questions, pre और मेंस के, मेंस के क्वेश्चंस का रोज समाधान, प्री और मेंस की टेस्ट सीरीज, 18 किताबें। अगर आप प्री क्वालिफाई करते हैं तो पूरी फीस का रिफंड प्लस आपको हम दिल्ली बुलाएंगे, रहना खाना पढ़ना सब कुछ फ्री, ये सब कुछ आपको मिलेगा अगर आप इन बैचेस से जुड़ेंगे। तो अपने तैयारी के वर्ष के हिसाब से, अपने जिस साल आपको एग्जाम देना है उसके हिसाब से इनमें से किसी भी बैच से जुड़ जाइए और अपनी तैयारी को सही आकार दीजिए। ढीली ढाली तैयारी UPSC की मत कीजिए।
चलिए भाई, तो France की समस्या पर आते हैं। तो भाई एक जो एक एक बहुत बड़ा इंडिकेटर जो होता है वो क्या होता है कि आपके देश में जिसको हम कहते हैं डेट टू जीडीपी का रेशो, यानी कि ऋण और जीडीपी का अनुपात कितना है। आपको याद होगा अब से कुछ दिनों पहले मैंने आपको मालदीव्स के बारे में बताया था हिंदू वाली क्लास में कि क्या मालदीव्स के प्रधानमंत्री, माफ कीजिएगा राष्ट्रपति मुइजू साहब जब भारत आए हैं तो आपको मैंने बताया था कि मालदीव्स भी बड़े गहरे आर्थिक संकट में यार फंसा हुआ है। उसका भी क्या है, डेट टू जीडीपी रेशो जो है वो 110% है, यानी कि जीडीपी जितना है उससे 10% ज्यादा उनके उनके ऊपर ऋण है। तो इस ऋण को चुकाना उनके लिए मुश्किल हो रहा है। France के लिए डेट टू जीडीपी का रेशो जो है ये बेटा France जैसे देश के लिए भी ये 110% हो चुका है। तो France का डेट टू जीडीपी रेशो जो है, आपका ऋण जो है वो आपके जीडीपी से 10% ज्यादा है। यानी कि यह हमको क्या बताता है, France पे इस समय तकरीबन साढ़े तीन ट्रिलियन डॉलर का ऋण है, साढ़े तीन ट्रिलियन डॉलर का ऋण है। अब इसके पहले कि आप ऋण को जज करने लगे कि यार ऋण तो बड़ी खराब चीज है, ऐसी कोई बहुत खराब चीज नहीं है। ऋण देशों पे होता है, ऋण में कोई खास दिक्कत नहीं है। जैसे भारत का भी अगर आप ये डेट टू जीडीपी रेशो देखेंगे तो भारत का भी ये डेट टू जीडीपी रेशो जो है आपको कुछ तिरासी से पचासी परसेंट के बीच में मिलेगा कि भाई हमारा भी जितना हमारा जीडीपी है उसका तिरासी से पचासी परसेंट हम पे ऋण है। क्योंकि यार मतलब ऋण तो अच्छी चीज है, ऋण में कोई खास बुराई नहीं है। देखो ऋण लेकर ही देश जो है अपने आर्थिक विकास की यात्रा को शुरू करते हैं, उस पर आगे बढ़ते हैं। ऋण में ऐसा स्ट्रक्चरली कोई बुराई नहीं है। पर प्रॉब्लम क्या होती है जब इस ऋण का एक बहुत बड़ा हिस्सा बाहर से है। जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूं, जापान पर अगर आप डेट टू जीडीपी रेशो को विलेन मान रहे हो तो जापान में बेटा यह रेशो 250% है। यानी कि जापान का जितना जीडीपी है उससे ढाई गुना उन पर ऋण है। लेकिन जापान तो किसी आर्थिक संकट में नहीं है, जापान आर्थिक संकट से दूर है। इसका कारण क्या है कि जापान में इसमें से अधिकांश ऋण जो है वो आंतरिक है। आंतरिक ऋण क्या होता है? जब सरकारें आपके देश के अपने बैंकों से लोन लें। जैसे मान लीजिए भारत सरकार जो है वो आपके Punjab National Bank, State Bank of India, इन सबसे लोन ले। अब इन बैंकों के पास किसका पैसा है? आपका और मेरा ही तो पैसा है। यानी कि या फिर सरकारें जो है बॉन्ड जारी करके पैसा ले, वो बॉन्ड जो है आंतरिक मार्केट में बिक रहे हैं। तो बेसिकली सरकार को यह पैसा किसे देना है? अपने नागरिकों को देना है। यह आंतरिक संरचना है। तो आंतरिक तौर पे तो सरकार मैनेज कर लेती है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे भारत की भी हम बात करें तो तिरासी से पचासी परसेंट तक भारत पर अगर आप देखेंगे तो हमारे ऊपर यह ऋण है, लेकिन इसमें से बाहरी ऋण जो है वो केवल बीस इक्कीस प्रतिशत है। भारत का बाहरी ऋण जो है वो करीब बीस इक्कीस प्रतिशत के आसपास है, बाकी सारा आंतरिक ऋण है।
France में बेटा दिक्कत क्या हो गई है कि 110% आप पर आपका डेट टू जीडीपी रेशो है, जिसका करीब 54% जो है वो बाहरी है। तो आप बात समझ रहे हैं? तो France पर क्या हो गया है, बाहरी जो संस्थान है वहां से France ने इतना ज्यादा ऋण लिया है और उस ऋण की देनदारी अब इतनी ज्यादा बढ़ती जा रही है कि वो France के लिए समस्याएं पैदा करती जा रही है। एक विश्व जनसंख्या समीक्षा नाम का एक संगठन है, वर्ल्ड पॉपुलेशन रिव्यू। तो विश्व जनसंख्या समीक्षा जो है, विश्व जनसंख्या समीक्षा क्या कहता है? यह कहता है कि सरकारों के ऊपर यह जो ऋण का स्तर जो है यह आमतौर पे 77% तक यह ऑप्टिमल मानता है कि 77% तक जो है यह ऋण का स्तर जो है यह ठीक है। अगर 77% से ऊपर यह है तो, और लंबे समय तक है, जब ऐसा हो, देखो हो सकता है कभी-कभी कोई संकट का वर्ष हो, कोविड आया, आर्थिक मंदी आई, उस समय आपने ज्यादा ऋण दिया, यह बात समझ में आती है। लेकिन अगर मान लीजिए ऐसा कोई संकट का वर्ष नहीं है और संकट का अगर वर्ष ना हो तो 77% से ज्यादा अगर आप पर ऋण है तो यह ऋण अगर लंबे समय तक रह जाए, ये 77% से ज्यादा मान लीजिए किसी देश पर ऋण है और ये ऋण अगर लंबे समय तक रह जाए तो फिर ये अनुचित बन जाता है, तो फिर इस ऋण को बचाकर रख पाना बड़ा, इसके साथ अर्थव्यवस्था को चलाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। यह बात इन्होंने यहां पर कही है विश्व जनसंख्या समीक्षा में। और France पर 110% के आसपास का ये जो है डेट टू जीडीपी रेशो है और ये लंबे समय से चलता आ रहा है। ये सर्वे ये भी कहता है कि अगर 77% से ज्यादा आपका ऋण होता है तो हर 1% जो बढ़ता है वो आपके आर्थिक विकास को 1.7% के आसपास प्रभावित करता है। ऐसा क्यों करेगा भाई? अगर आपका मान लीजिए आप पे इतना ज्यादा ऋण ऑलरेडी है तो अब आप बाजार से नया ऋण लेने जाओगे तो आपको ऋण महंगा मिलेगा कि नहीं मिलेगा? भैया आपकी क्रेडिट रेटिंग सफर करेगी कि नहीं करेगी? आपकी क्रेडिट रेटिंग कम हो जाएगी, आपकी बाजार में विश्वसनीयता कम हो जाएगी और इस कारण से आपको नए ऋण मिलने में मुश्किल हो जाएगी। और अगर आपने अपने पिछले ऋणों पर डिफॉल्ट करना शुरू कर दिया तब तो आपको नए ऋण मिलने से रहे। भाई सीधी सीधी बात है कि नहीं है? आप इसको देश छोड़ो, अपने ऊपर ले लो कि यार अगर आपके ऊपर पहले से ही 10 लाख रुपए का कर्जा है और आप 1 लाख रुपए का नया कर्जा लेने जाओ, आय आपकी बहुत ज्यादा हो नहीं रही है, तो आपको लगता नहीं कि आपको कोई ऋण आसानी से देगा नहीं, और देगा भी तो बहुत महंगा देगा। और अगर आप ऋण चुकाना भूल जाओ, ऋण चुकाओ ही ना आप पिछला वाला, तब तो नया ऋण आपसे मिलने से रहा। तो वही स्थिति देश के साथ भी हो जाती है। देशों को आर्थिक विकास के लिए ऋण तो चाहिए, तो अगर आप जो है हर प्रतिशत जो आपका डेट टू जीडीपी बढ़ता रहता है, ये सर्वेक्षण ये कहता है कि ये 1.7% तक आपके आर्थिक विकास को प्रभावित कर सकता है। ठीक है, तो भाई यहां पर क्या हुआ है, France एक इस डेट के साइकिल में बहुत ज्यादा फंस गया है। अब सवाल यह आता है कि France यहां पहुंचा कैसे यार, ऐसा क्या हो गया कि France यहां पहुंच गया?
तो France के साथ हुआ क्या, सबसे पहले तो भाई संकट पे संकट France में आते गए। सबसे पहले 2008 का जो एक आर्थिक संकट आया था, उस समय France की सरकार ने जो है, जिसको हम कहते हैं ना, जब मान लीजिए स्टिमुलस देती है सरकार कि कभी आर्थिक संकट आता है तो सरकार जो है बहुत पैसा खर्च करती है ताकि देश में आर्थिक व्यवस्था जो है बनी रहे। तो इस पे France ने बहुत पैसा खर्च किया था, क्योंकि याद रखिएगा भारत उतना प्रभावित नहीं हुआ था 2008 के आर्थिक संकट से, France पे बहुत ज्यादा प्रभाव पड़ा था। तो France की सरकार ने बेहद खर्चा किया था, भाई बहुत ज्यादा अपनी आर्थिक नीतियां उदार की थी कि किसी भी तरह से इस संकट को टाला जा सके। तो France का ये जो संकट है इससे सरकार ने निकलने का प्रयास के लिए, इस आर्थिक संकट से निकलने के प्रयास के लिए सरकार ने बहुत ज्यादा खर्चा किया। उसके बाद 2019 में हम सभी जानते हैं तकरीबन 10 साल बाद ही कोविड 19 आ गया, और कोविड 19 के समय में भी France की सरकार ने अपनी अर्थव्यवस्था को स्टिमुलस देने के लिए बहुत ज्यादा खर्चा करना शुरू कर दिया। इसके अलावा France पर बहुत ज्यादा बुरा प्रभाव पड़ा है रूस और यूक्रेन के युद्ध का। रूस और यूक्रेन का जो युद्ध है, इस युद्ध के बाद क्या हुआ, France ने रूस से तेल खरीदना बंद कर दिया। रूस से तेल खरीदने का France एक बहुत बड़ा कस्टमर था, बहुत तेल खरीदता था, लेकिन अब रूस का तेल अपेक्षाकृत France को सस्ता पड़ता था, अब यह तेल जो है France को मिल नहीं पा रहा है। तो France में तेल के दाम बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं और France की सरकार इस दाम को नागरिकों तक नहीं पहुंचने देना चाहती है। तो France में क्या हो गया है, तेल पर और बिजली पर, क्योंकि बिजली भी अब तेल से ही बिजली बनेगी, तेल और बिजली दोनों महंगे हो गए हैं और इस महंगाई को जनता तक पहुंचने से रोकने के लिए सरकार इन पर भारी सब्सिडी दे रही है, जिसका बिल जो है बिलियंस ऑफ डॉलर्स में आ रहा है। तो सरकार को जो है भीषण सब्सिडी देनी पड़ रही है, जिस कारण से इसका बिल जो है भीषण तरीके से बढ़ता चला गया है। और एक विकसित देश के लिए, देखिए विकासशील देशों में 5% 6% फिस्कल डेफिसिट नॉर्मल है, विकसित देशों में इतना नहीं होता है। विकसित देश के हिसाब से France का जो राजकोषीय घाटा है वो 6% तक आ चुका है। हम जानते हैं कि 6% जब भारत में गया था तो भारत भी कितना तीव्रता से उसे कम करना चाहता था, 6% तक आ चुका है, जबकि ईयू का टारगेट क्या है कि कहीं कभी भी ये 3% से ऊपर नहीं होना चाहिए, 3% या उससे कम ही राजकोषीय घाटा होना चाहिए, लेकिन France का राजकोषीय घाटा जो है वो 6% तक आ चुका है। और जैसा मैंने आपको बताया, आगे आके भाई आप पर अगर ऋण इतना बढ़ता जा रहा है, आपके आर्थिक इंडिकेटर इतने खराब हैं, तो इसमें क्या होता है, इकोनॉमी में देखिए एक साइकिल होती है, जब अच्छा चलता है तो सब कुछ अच्छा होता है, खराब चलता है तो सब कुछ खराब होता है। अब जैसे मान लीजिए संकट में आ गया, इन्हें ऋण चाहिए संकट से निकलने के लिए, अब इन्हें ऋण देगा कौन? बात समझ रहे हैं कि नहीं कि भाई अब अगर आप संकट में हैं तो आपको ऋण महंगा मिलेगा, महंगा ऋण मिलेगा तो फिर आपकी देनदारियां और बढ़ेंगी, वो देनदारी के लिए आपके पास पैसा है ही नहीं।
तो ऐसे में सरकार के पास कदम क्या बचते हैं? France की सरकार क्या कर सकती है? दो कदम बचते हैं। या तो भैया आप अपना खर्चा कम कर लो, तो आप जो भी जनता की भलाई के लिए योजनाएं चला रहे हो उनको आप कम करो, अपना खर्चा कम करो। एक तो सिंपल चरण यह बचता है कि आप अपने खर्चे घटाओ। तो दो उपाय बचते हैं सरकार के पास, या तो आप खर्चे कम करो या फिर कमाई बढ़ाओ। बात सही है कि नहीं है? खर्चे कम करना मतलब क्या हुआ? खर्चे कम करने का मतलब यह हुआ जो जन कल्याणकारी योजनाएं हैं आपकी उन्हें घटाइए, जो जन कल्याणकारी योजनाएं हैं उनको आप घटाइए भाई। जो आप जनता को सब्सिडी दे रहे हैं, जो आप जनता को फ्री में चीजें दे रहे हैं, उसे आप कम कीजिए। खर्च कमाई बढ़ाने का मतलब क्या होता है? आसान तरीका क्या है? टैक्स बढ़ाओ। तो सरकारें जो हैं वो ये दोनों चीजें करने का प्लान कर रही हैं। तो जापान के प्रधानमंत्री जो हैं अभी जो बार्नियर वहां के नए प्रधानमंत्री आए हैं, उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि अब हम अपने करीब करीब, इन्होंने एक जगह 40 था, हां, एक तो अपने 40 बिलियन यूरो की हम जो है बचत करेंगे और 20 बिलियन यूरो तक अपनी कमाई बढ़ाएंगे। यह उन्होंने लक्ष्य कहा है। उन्होंने कहा है कि हम भाई कुछ कुछ समय के लिए टैक्सेस बढ़ाएंगे, हालांकि उसके भी अपने नुकसान हैं। जैसे France में आप देखेंगे कि अभी France में जो कंबाइंड टैक्स होता है, भाई जब आप इनकम टैक्स देते हो और दूसरे तरह के टैक्स देते हो, कुल मिला के जो कंबाइंड टैक्स जो आपका France में बनता है, जो कंबाइंड टैक्स आपका France में बनता है वो लगभग 45% के आसपास है और यह दुनिया में सबसे ज्यादा में से एक है। जो वैश्विक औसत इसका है वो लगभग 40% माना जाता है। इसका वैश्विक औसत जो है वो लगभग 40% है, जबकि France में यह दर 45% है। अब अगर आप इसके टॉप पर और टैक्स बढ़ा दोगे तो इसका प्रभाव क्या पड़ सकता है कि आपके यहां का जो उद्योगपति है, जो आपके देश का बिजनेसमैन है, उसको ऐसा लग सकता है कि यार France में तो बिजनेस करना बड़ा महंगा है, और वो क्या कर सकता है, अपना बिजनेस लेके किसी और देश में शिफ्ट हो सकता है। ऐसा कर सकता है कि नहीं कर सकता? कर सकता है। तो अगर उस बिजनेसमैन ने ऐसा कर लिया तो ये जो आपने एक्स्ट्रा पैसा कमाने के लिए दांव खेला था कि भाई हम जो है एक्स्ट्रा पैसा कमाने के लिए टैक्स बढ़ाएंगे, उससे वास्तविकता में आपका रेवेन्यू कम होना शुरू हो सकता है। तो भाई इसीलिए मैं कहता हूं सरकारें चलाना आसान काम नहीं होता, इकोनॉमिक्स बहुत आसान नहीं होती, इकोनॉमिक्स को मैनेज करना बहुत आसान नहीं होता। एक तरफ हम कहते हैं कि सरकारों को देश के अंदर से ज्यादा ऋण नहीं लेना चाहिए वरना क्राउडिंग आउट इफेक्ट हो जाता है। वहीं दूसरी तरफ हमने देखा कि अगर सरकारें बाहर से बहुत ज्यादा ऋण लेती है तो इस तरह के संकट आ सकते हैं। कॉम्प्लिकेटेड विषय है, कॉम्प्लिकेटेड ये सारी चीजें होती हैं, इनमें संतुलन बैठाना बहुत मुश्किल होता है। तो हम आशा करते हैं कि France जो है इसके बीच में संतुलन बैठा पाएगा। आगे जो भी होगा उसके बारे में हम चर्चा करते रहेंगे, ठीक है। जाने के पहले आपको एक बार फिर बता दूं कि भाई 2025, 26, 27 तीनों में से किसी भी वर्ष आप एग्जाम देने वाले हो, AJLIVE कोड लगाकर आप हमारे P2I बैचेस से जुड़ सकते हैं।
AJLIVE कोड लगाएंगे तो आपको यह बैच जो है न्यूनतम दामों पर मिल जाएगा। ठीक है, चलिए तो अभी के लिए इतना ही। इस चर्चा से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.